सभी को जैन दोस्तों आप सभी का हार्दिक्स हो गते हैं जैन दी रियक्शन्स पर आशा करता हूं कि आप सभी लोग बहुत अच्छ होंगे वाज हम आपके लिएक लेटेस्ट एक इंट्रोस्टिंग और धमाकेदार वीडियो लेकर आएं जिसमें आप देखेंगे कि असाम के मुख्य मंतरी मंता विस्व शर्मा जी ने जो कानून लाया है उसे सुनकर जो जिहादी हैं जो मजब के ठेकेदार हैं वो वेसी जैसे उनको काफी ज़्यादा तकलीफ हुई है और वो उचले और मचले लगे हैं तो इसी मुद्दे पे आप देखेंगे भारत की ब मैं मुसलीम हुए है हम कि हिसी साब जे चलेगे हैं सुरीयत के हिसाब तो हमारी हमारी मर्जी होगी इसमें यह भी दो बच्चे दो बच्चे के अंदर से किसी का है और दूसरा इंडियन सोसाइटी के एक लडगे का है माइंड सेट दोनों का अप्रॉक्टिमेट सेम है वोमन के अगेंस्ट डिक्रिमिनेशन जो वो स्कॉलर इंगलिश पर बोल रहा है वो यह कह रहा है कि महाई सीधी सी बात यह है कि वोमन के अंदर साइकोलोजिकल चेंज होते हैं क्योंकि वो प्रेगनेट हो जाती है उनकी मैंस आती है और यहां यह कह रहा है यार मेरी मर्जी होगी मैं चार करूंगा तू कोन अक्तरी डिसाइड करने वाला तू एक कर मैं तो चार करूंगा और वो मेरी मर्जी अब इस चीज के लिए स्टेट में आसाम ने हेमत्ता विश्वा सर्माजी ने एक लॉव लेके आए हैं पहले वो लॉव सुने के लिए हम में साइल मेरेज नहीं होने डूंगा जब तक मैं जिन्ना हो आप होने नहीं डूंगा बहुँग जब तक जब तक हम लिए यहां चाइल्ड मैरेज एक पार्ट ऑफ जहां तक मुझे लगता है इंडियन के नाम है मुस्लिम्स की एक यहां सिच्वेशन है कि लड़की की जो मैरेज़ेबल एज है वो 10-11 साल है या 18-19 साल है जैसा कि गवर्मेंट करता है यह चीज हम यहां पर देख पा रहे हैं कि कहीना कहीं एक इनिशियेटिव लिया गया है कि वुमन या लड़कियों की जो मैरेज़ेबल एज है वो हम बढ़ा के 18-20 साल करेंगे इस चीज में अब्जेक्शन है और वह जो दो अब्जेक्शन एक आसाम के मुस्लिम्स जो मिम्याते हुए दिखाई दे रहे हैं दिदी और दूसरी तरफ ओवेसी जो खुल कर क्रिटिसाइज करता हुआ नजर आ रहे हैं एक बार ओवेसी को सुन लेते हैं और या थेंक वो ज़्यादा इंपॉर्टन है क्योंकि इसका जो बयान है और मुझे लगता है आप उसक के बारा बजे वा खनून खतम करें जो नववत साल परणा खनून है उस खनून के तहद आसाम के मुसल्मानों की शादी वहां के रिजिस्टरा या खाजी के तहद होती थी और उसके बाद उनको निका नामा के सिटिफिकर्ट मिलता था अब उन्होंने किया कि उसको शादी तो निका से होती है ना तो special marriage act में निका का provision है क्या बताईए मेरे को भई मेरा religious duty है मैं अपने religion के लिए आख से शादी करूँगा ना special marriage act में तो religion नहीं है वो तो एक neutral secular law है तो अब निका का आप उसमें concept निकाल दी number one दूसरा मुसल्मानों में जब शादी होती तो दूले की तरफ से उसकी होने वाली wife को दूलहन को महर देना पड़ता महर मौजल माने फौरन दे देना उसका जिकर होता उसमें कि इतने महर इतना दिये या बाद में देंगे तो उसका भी जिकर होता अब आप बताईए यह वह भी निकाल दिया बाद तो इससे तरीके से इसने पूरे का पूरा भी बयान किया जैसे भी मेरे कुष्चिन आप से सिंपल सा है एक तो यह कह रहा है अब कह रहा है कि यार तुमने तो यह law secular बना दिया बेलों को यही समझ भी शेकिलर चाहिए या कॉमिनल चाहिए यह बता दो दूसरा इसमें निकाह निकाल दिया यह तो शादी हो गई तीसरा इसके अंदर हम हाक मेहर या महर मुझा वल संतिंग कुछ वर्ड यूज किया उसके आगे यूज करते हैं कि हम तो तलाक वलाग दे सकते हैं अब उससे पहले वाला माईट सकती इस चारो तरफ से एक ऐसी कन्फीजन क्रिएट कर रखी है कि जैसे एक बंदा है जो यह कह रहा मुझे यह चाहिए जब वह मिल जागत तो यह नहीं चाहिए यह चीए मैं सैडिस्टाइब नहीं होंगा मैं मानूगा नहीं चाहिए कुछ भी हो जाए पाई क्यों नहीं बता ये बताये. दीए, रिफोर्मेशन मुसल्मानों के लिए बहुत जरूदी है. क्यूंकि मुसल्मान अपने जिद की वज़ा से शिक्षा में पीछे हैं और अपने हर एक जब उनको बहुत आगे रहना चाहिए, चलना चाहिए उन सब चीजों में पीछे है यह यू कह सकते हैं कि मुसल्मानों ने अपने जिन्दीगी को तबह बर्बाद कर दिया है अपने इसलामिक चीजों को फॉलो करने के चंग करने के वही पर on the other hand आप देख लीजिया अरब बहुत successful हो रहा है बहुत successful हो रहा है अप तो न ब्रिटिश लो होता सब को पता है और मुसल्मानों की एक बहुत बड़ी आदत है उन वो भारत में रहना बहुत पसंद करते हैं लेकिल भारत का खानून उनको पसंद में आता है या तो उनको ब्रेटिश का खानून पसंद आता है या तो उनको जिन्ना का बनायागा बहुत सारे यह जो आसाम Act 9 Muslim Marriage and Divorce Registration Act है इसके पेज नमर 2 पर चले जाहिएगा 0.8 का सबसेक्शन 1 पर लिएगा By the parties to the marriage jointly provide that if the bridegroom or the bride or both be minor application be minor application shall be made on their behalf on their respective lawful guardians and provided further that if the bride be एक उर्दु का वर्ड है such application may be made on her behalf by her duly authorized working यह जो आसाम Act 9 Muslim Marriage and Divorce Registration Act 1935 पर इसके द्वारा minor बच्ची 0.8 सबसेक्शन 1 के हिसाब से minor बच्चियों का की शादी निकाह हो सकती है अगर वो बहुत चोटे हैं तो उनके विहाफ में उनका वकील या उनके गार्जियन लॉपूल गार्जियन है वो सिक्नेचर करने हिमंता विश्वा शर्मा जी जब विधान सभा के अंदर चिला रहे थे बाल विवा हम नहीं होने देंगे जब तक हेमंता विश्वा शर्मा जिन्दा है तब तक वो बाल विवा नहीं होने देंगा तो मुसल्मान के जितने भी जूट थे वो परिशान हो गए कि अब छोटी-छोटी बच्चियों से सेक्श्वल मज़ा लेंगे अब ऐसी का परिशान होना लाजमी है मैं मानती हूँ कि उसका परिशान होना लाजमी है हला कि उसने अपनी बेटियों के शादी पीरियर्स के बाद नहीं के खाए कुछ बेटिया तो उसकी 32-32 साल की हो गई है पर शादी नहीं की लेकिन मुसल्मान लड़कियों की शादी उसके घर के बाहर जितनी मुसल्मान लड़कियां है उसकी शादी माइनर एज में हो जाए इसके लिए वो बहुत परिशाद है मुसल्मान बेटियांगे इंजीनिर डॉक्टर जजड बने इसके लिए वो बिलकुल परिशान नहीं ज़ए और यह मुल्लाओं के जुन लेकिन मुसल्मान बेटियों के सलवार में जहाकने की जिम्मेदारी मुसल्मान मुलाओं को बहुत ज्यादा है कि जैसे ही Puberty होगी periods होगा और वैसे ही उसका निकाँ हो जाना चाहिए मेरा इसलाम कहता है age of Puberty is age of marriage. Global warming और बहुत सारे खान पान की वज़ा से बच्चियों को जो periods है वो 10 साल में हो जाता है, 10 साल में हो जाता है, 10 साल में हो जाता है, 10 साल, 10 साड़े, 10 से 11 पहुंचने पहुंचने तक हो जाता है. तो इसलाम के अनुसार और आसाम act 9 Muslim marriage and divorce registration act.8 subsection 1 के हिसाब से उस 10 साल, 17 साल, 10 साल, 11 साल की बच्ची का निकाँ हो जाना चाहिए. अब जब वो बच्ची 22 साल की होगी, तो उसका बच्चा 10 साल, 11 साल का हो जाएगा. कैसे पॉसिबल है, फिजिकल ग्रोथ तो हुई दिये बच्चे की, मेंटल ग्रोथ तो भूली जाओ. मेंटल ग्रोथ का तो आप सवाली चोड़ दीजिए. और उसके बाद प्रेग्नेंसी बेटाइन कर लेगी. कैसे नहीं कर सकती है, पेरियर्स के बाद तो प्रेग्नेंसी करी सकती है. क्योंकि जो उसके साथ, अब आप क्या सोच रहे हैं, कि 10 साल की बच्ची की शादी क्या 12 साल के लड़के से होगी? क्योंकि नहीं, 10 साल ये 11 साल की बच्ची के शादी 30 साल, 32 साल, 35 साल के मर्द से होती है. तो मर्द का जो आर्टिकल होता है वो तो वर्थ कर रहा हो होता है और बच्ची की जब मेंसुरेशन फर्स होती है तो वो तो काफी एक्टिव होती है तो बच्चा कंसीब तो तुरब हो जाएगा आप मेडिकल तरीके से सोचिए तो तुरह बच्चा कंसीव कर लेगी हो क्योंकि मर्द मच्योर है बच्ची का 10 साल 11 साल की बच्ची का पिरिएट का बिल्कुल स्टार्टिंग है ब्लड फ्रेश है तो वो तो बच्चा कंसीव करेगी आप मर्च्योरिटी को छोड़े दीजिए और आप फिजिकल ग्रोथ भी छोड़ दीजिए लव्ज है कि पीरियर्ट से स्टार्ट होना है जिससे बच्चा होना स्टार्ट हो जाए और वाकिय में पीरियर्ट से स्टार्ट हो चाता है तो बच्चा होई रपकंसी होई चाता है दोस्तों आशा करता हूं कि वीडियो को आपने अंतक देखा होगा और हमेशा की तरह नाजिय अलाए खान जी का दंदार और बेबाक रियाक्शन आपको काफी पसंद आया होगा और इसमें आपको बहुत कुछ जानने को मिला होगा जहां पे नाजिय खान जी ने आपको facts और figures के साथ इस कानून के बारे में बताया बहुत सारी नई चीज़े हैं हमें समझाई और आपने देखा कि क्यों ये जो जिहादी हैं ये जो शांती दूद हैं और ओवेजिय से जो मजब के ठेकेदार है इनको इतनी ज़्यदा तकलीफ क्यों हो रही है इस ने कानून से बाकी नाजिय जी ने एक बड़ी मत्वन बात की कि शांती दूद भारत में तो रहना चाते हैं पर भारत के कानून को नहीं मानना चाते हैं आपके क्या विचार हैं आप अपने विचार हमें कमेंट सेक्शन में लिकर जुरू बताएं और एक बफेर चैल पर नहीं है तो चैल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हम अपनी से लेटस्ट इंट्रोस्टिंग और इंफोमेटिव वीडियो लाते रहें और वीडियो कर पसं